Hello everyone, myself Simran Chaudhary and welcome to All About Agriculture with Simran. Uh, आज हम लोग AFO पे एक अपडेट आया है वैकेंसी को लेके। ऑल्दो ये वीडियो काफ़ी लेट है, बाकी लोगों ने काफ़ी जल्दी ये डाल चुका है, लेकिन चलो मैं आपको बता देती हूँ, फिर भी बताना मेरा फ़र्ज़ है। तो वैकेंसी के ऊपर एक अपडेट है वो बताएंगे, और साथ में कुछ कॉमन क्वेश्चंस थे काफ़ी ज़्यादा जो आपने कमेंट बॉक्स में पूछे थे। वैसे तो मैंने सबका रिप्लाई करने की कोशिश की और किया भी है शायद, लेकिन एक बार ओरली बता देने से वो बात और ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाती है, है ना। तो टाइपिंग से बेटर कि मैंने आपको कुछ और बताना चाहो, आपने कुछ और इंटरप्रेट कर लिया हो, इस टाइप से ना हो, या आपने कुछ और बताया मैंने कुछ और इंटरप्रेट कर लिया। इसलिए जो सबसे ज़्यादा कॉमन क्वेश्चंस थे, डाउट थे आप लोगों के, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। और ये ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा, दस मिनट मैक्स, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले जो अपडेट आया था वो आया है वैकेंसी को लेके। तो जैसे कि मैंने आपको लास्ट ईयर बताया था कि वैकेंसी जो है 2019-20 में 670 के आसपास थी, लेकिन इस बार जो वैकेंसी आई है आपकी वो 485 ही है, ठीक है। वैकेंसी थोड़ी कम हो गई है। तो इसका क्या मतलब है कि आपकी अपॉर्चुनिटीज़ कम हो गई हैं? नहीं, ऐसा आप नहीं कह सकते हैं, ठीक है। कंपटीशन इस बार थोड़ा सा हाई होगा क्योंकि बच्चे जो पहले पिछले साल थे उसके कंपैरिजन हर साल थोड़े ज़्यादा ही बैठते हैं, तो बच्चे ज़्यादा होंगे, सीट्स थोड़ी कम है। लेकिन ऐसे मत देखिए इसको नेगेटिव में कि आपकी अपॉर्चुनिटीज़ कम आई हैं, ठीक है। 485 is still a big number. तो आप इसके पीछे आप ज़्यादा दिमाग मत लगाइए। अब कुछ दिन बचे हैं, उसे अच्छे से अच्छे से अच्छे से उसमें तैयारी कीजिए, ठीक है। उसके बाद मुझे आपको कुछ चीज़ें बतानी थी। जैसे सबसे पहले जो सबसे कॉमन क्वेश्चन आ रहा था टेस्ट को लेके कि आ, मैं कैसे टेस्ट दूँ, डेली दो टेस्ट दूँ, तीन टेस्ट दूँ, क्या कैसे करना है। तो डेली दो तीन टेस्ट मैं प्रीफर नहीं करती, क्योंकि होता क्या है, आपने कोई टेस्ट दिया, उसके बाद आपको तीन से चार घंटा चाहिए होता है, किसी को पाँच भी चाहिए होता है एनालाइज करने के लिए। वो टेस्ट में से आपने क्या सीखा, टेस्ट में गलतियां करें आप उससे डरिए नहीं, क्योंकि वही आपको टेस्ट सिखाना चाहता है, ठीक है। सही तो ठीक है हर कोई कर रहा है, लेकिन जो गलत कर रहा है उसको आपको अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनाना है। तो इसीलिए आपको अपने जो टेस्ट दिया उसका analyse time is very very important, ताकि आप उसमें से जितने भी आपके एरियाज हैं जिसमें आपको वर्क करना है वो आप आराम से कर सके। तो इसीलिए मैं प्रेफर करूँगी आप चाहे मतलब वो नहीं होता है अगर आपके पास है काफ़ी टेस्ट आपको देने हैं तो दो बार मतलब दिन में एक बार दीजिए, ठीक। मतलब वीक में आप सेवन टाइम्स भी दे सकते हैं, but four five is also sufficient, ठीक। टेस्ट आप तीन देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसको अच्छे से एनालाइज करिए और ऐसा आप उस पर पकड़ बना लीजिए कि इस बार आपने जो गलती की है अगली बार कहीं भी आपको वो दिखता है तो वो गलती दोबारा नहीं होगी, ठीक है। तो आप टेस्ट जो है डेली दो तीन ना ही दीजिए तो सही रहेगा। दो भी अगर आप इसे सुबह और शाम बैठे हैं तो देख लीजिए, लेकिन जो है ना फोर फाइव टाइम्स वीकली के हिसाब से इज़ गुड इनफ, ठीक है। वैकेंसीज आपको मैंने बता दिया। कट ऑफ अब सब मुझसे पूछ रहे थे इस साल का कट ऑफ क्या जाएगा, कट ऑफ क्या जाएगा। तो देखिए कट ऑफ जो है उस पर आप अपने माइंड सेट को बैठा के मत रखिए, ठीक है, उससे ऊपर सोचिए, क्योंकि कट ऑफ जो है हर टाइम आप नहीं जानते हैं, एग्जाम के जैसा आपका एग्जाम का लेवल होगा उस हिसाब से आपका कट ऑफ होगा। जैसे फॉर एग्जांपल कि टू थाउजेंड सेवनटीन एटीन में जो कट ऑफ था वो नाइनटीन पॉइंट सेवन फाइव था, तो ये कट ऑफ था, तो बच्चों ने एज्यूम कर लिया कि ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, ठीक। तो लास्ट टाइम और नेक्स्ट ईयर उसके ट्वेंटी टू कट ऑफ रहा। इसको एनालाइज करके अगली बार काफ़ी बच्चों ने कर लिया ये कि, या बहुत सारे चैनल्स ने भी बताया कि बाईस है तो तीस तक कट ऑफ आपका जा सकता है, लेकिन कुछ चीज़ें ईजी आ गई, कुछ चीज़ें हार्ड आ गई है, जो भी हो कट ऑफ जो है नाइनटीन में, टू थाउजेंड नाइनटीन में thirty six point two five चला गया, जो थर्टी सिक्स था वो भी रह गया, ठीक। तो इसलिए कट ऑफ को मत देखिए, क्योंकि अगर आप कट ऑफ सोचेंगे कि इस बार फोर्टी फाइव जाने वाला है, ठीक है, तो फोर्टी फाइव आप सोचें ना तो आपको फोर्टी आएगा। इसीलिए हमेशा सोचिए कि जितने हाईएस्ट मार्क्स हैं उतने का सोच के रखिए, ठीक। तब थोड़ा बहुत नीचे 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 करते हैं आपके दस बीस पच्चीस मार्क्स कम होके कट ऑफ के रेंज में आएंगे। तो इसीलिए कट ऑफ वाली बात ना ही करें तो अच्छा रहेगा। मैं भी इसलिए कट ऑफ वाले जिसने भी क्वेश्चंस पूछे हैं उसको ज़्यादा रिप्लाई नहीं किया, क्योंकि मैं पेपर का लेवल ऐसे अज्यूम नहीं कर सकती ना, जो पेपर का लेवल होगा उसके हिसाब से आपका कट ऑफ आता है, ठीक। ये मैं आपको स्टार्टिंग से ही बोलती आ रही हूँ। तो ये हो गया टेस्ट, वैकेंसीज और कट ऑफ की बात, ठीक है। और लेवल की वजह से देखिए ना, लेवल की बात करें तो टू थाउजेंड सेवनटीन से थोड़ा इजी था लेवल, ठीक है, इजी के कैटेगरी में था। वही एटीन नाइन्टी जो था वो इजी टू मॉडरेट की कैटेगरी में था, और टू थाउजेंड नाइनटीन वाला जो है वो मॉडरेट था, मॉडरेट से हार्ड की तरफ जाता हुआ, ठीक है, आपका पेपर था। तो इस हिसाब से जो है ना पेपर का वो भी स्कोर भी चेंज होता है, ठीक। नेगेटिव मार्किंग बहुत बच्चे पूछ रहे थे तो वन फोर्थ होती है, आपको मैंने स्टार्टिंग के वीडियो में ही ये बात बताई थी, ठीक है। अब कुछ चीज़ें हैं जो मैं सिलेबस को लेके आपको बोलना चाहूँगी, ठीक। कुछ अब जैसे क्वांट का सबसे पहले सिलेबस देखते हैं। और हाँ एक चीज़ और, एग्ज़ाम जो आपका होता है अभी तक जो मैंने मतलब पैटर्न देखा है या मेरे सीनियर्स ने मुझे बताया है या मेरे कज़न जिन्होंने जो एफओ में है क्लियर वगैरह, तो उनके हिसाब से जो पैटर्न रहा है हम सबके हिसाब से वो ये कि सबसे ज़्यादा जो आपका रीजनिंग होता है वो थोड़ा होता है टफ, देन आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और फिर इंग्लिश, ठीक। इंग्लिश से थोड़ा ज़्यादा टफ आपका क्वांट रहेगा और उससे ज़्यादा थोड़ा रीजनिंग रहता है। तो आप इंग्लिश पे एकदम पूरा फोकस्ड, बहुत सारे बच्चे थे इंग्लिश कैसे करें, इंग्लिश कैसे करें, इंग्लिश में फ्लुएंसी नहीं है, इंग्लिश आती नहीं है, उसका भी मैं थोड़ा उपाय बताऊंगी। लेकिन आप जो है इंग्लिश से ज़्यादा इधर इधर भी फोकस कीजिए, क्योंकि इंग्लिश का आपने खुद ही देखा ना, कट ऑफ मैंने आपको दिखाया था ना कि ऐसा नहीं कि बहुत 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 ज़्यादा जा रहा है पैटर्न आप देखें तो, तो इसलिए इंग्लिश Is very important, क्योंकि प्री के बाद मानो मेंस में नहीं है, लेकिन आपका इंटरव्यू में तो इंग्लिश देखेगा, वहाँ तो आपका स्पीकिंग स्किल कितनी फ्लुएंसी है, कितने अच्छे अच्छे आप न्यू वर्ड्स इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अपनी जब आप स्पीक कर रहे हैं उसमें, इन सब चीज़ों के मार्क्स होते हैं, ठीक है। वहाँ पे आपका प्रेजेंटेशन देखा जाता है, तो इसीलिए पढ़ना तो पड़ेगा ही आपको, लेकिन ज़्यादा ध्यान आप रीजनिंग और क्वांट में दीजिए, इंग्लिश में भी दीजिए, पर कंपैरेटिवली बोल रही हूँ मैं, इन दोनों में ज़्यादा दीजिए, ठीक। हाँ, फिर मैं आपको बोलने वाली थी ना, सिलेबस का बता रही थी आपको मैं, इसको एक मिनट इरेज करते हैं। हाँ, तो जैसे क्वांट में इतने सारे टॉपिक्स हैं, इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हैं, जो इस बार क्वेश्चन के रेंज के हिसाब से लग रहे हैं, जैसे कि आपका मैं बताती हूँ, डाटा इंटरप्रिटेशन जो है, इस बार चांसेस है उससे कि आपके ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, डाटा इंटरप्रिटेशन से। अर्थमेटिक जो होता है आपका, उससे फिफ्टीन से ट्वेंटी, डाटा सुफिशिएंसी जो है आपका टॉपिक, इससे पाँच क्वेश्चन मतलब नहीं भी आ सकते हैं, इससे पाँच क्वेश्चन के बीच का लग रहा है। नंबर सीरीज जो है आपका, इसका भी सेम जीरो टू फाइव। और वेरिएबल जो होता है, वेरिएबल टॉपिक जिसमें वेरिएबल्स होते हैं ना, एक्स कॉडेक वो ये सब का, तो उसमें भी ऐसे ही सेम जीरो टू फाइव। और जितना कैलकुलेशन वाले क्वेश्चंस होते हैं वो भी जीरो टू फाइव के रेंज में आएंगे। तो आप सबसे ज़्यादा ध्यान, जो मैं कहूँगी सबसे ज़्यादा ध्यान, अगर आपको सिर्फ, क्योंकि सिंस देखिए जो प्री है आपका वो क्वालिफाइंग पेपर है, ठीक ना, तो इसीलिए प्री में जो है सबसे ज़्यादा टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है उसे सबसे पहले करने की कोशिश कीजिए, ठीक। तो वो कौन सा है, डाटा इंटरप्रिटेशन है, अर्थमेटिक है, डाटा सफिशिएंसी है, ठीक, इन पे ज़्यादा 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 ध्यान दीजिएगा। सिमिलरली अगर रीजनिंग में बात करूँ मैं, तो जो आपका सिटिंग अरेंजमेंट और पजल है, इससे पंद्रह से बीस, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के जो क्वेश्चंस होते हैं वो तीन, जीरो से तीन के आसपास, कोडिंग डिकोडिंग जीरो से पाँच, और ये जो आपका एक मिनट ब्लड रिलेशनशिप होता है इसमें तीन से पाँच क्वेश्चन, ठीक है। तो इन टॉपिक्स पे आप थोड़ा ज़्यादा फोकस कीजिएगा रीजनिंग है, ठीक है। सिटिंग अरेंजमेंट और पजल, तो इस पर एकदम ध्यान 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 बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक। फिर मैं बात करना चाहूँगी आपकी, मतलब ऐसा नहीं आपको टॉपिक सारे पढ़ना है, लेकिन जो एक होता है ना कि ये टॉपिक्स को तो छोड़ना ही नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन इससे है। जब आपको ये मतलब अज्यूम मैं करके बता रही हूँ आपको, तो बाकी पेपर में आप देख के मुझे बताइएगा ही, लेकिन इन पे आप ज़्यादा ध्यान दीजिए, ठीक। ये ट्रेंडिंग पैटर्न के हिसाब से मैं देख के बता रही हूँ। फिर अगर हम इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो इसमें आप जंबल वर्ड कहाँ लिखा हुआ है, ये रहा जंबल, क्लोज सेंटेंस टेस्ट जो होता है, cloze test, error detection, where is our error detection, ये रहा spotting error, fill in the blanks आएंगे कुछ क्वेश्चंस आपके, ये jumbles and fill in the blanks, word exchange होता है और मैच द कॉलम होगा। ये सारे क्वेश्चन इसको जो है आप ज़्यादा देखिएगा, क्योंकि एरर डिटेक्शन से पाँच से दस क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। जंबल जो आपके पैराज होते हैं इससे पाँच क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। क्लॉज टेस्ट जो है इससे आपके पाँच से आठ क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, ठीक है। तो इसलिए इन टॉपिक्स पे आप थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक।
मैं भी देख रही हूँ ना क्या क्या आपके और डाउट्स थे, ये थे, मैं कंफ्यूज ना हो जाऊँ, ठीक। उसके बाद एक जो यहाँ इंग्लिश को लेके देखिए, इंग्लिश को आप कभी भी अपना बैरियर मत बनाइएगा, क्योंकि आप कोई भी एग्ज़ाम देते हैं, जैसे AFO पे जाके सिर्फ अटकना नहीं, आप थोड़ा ऊंचा सोचिएगा। जब AFO आपका हो जाएगा तब आप सोचिएगा कि चलिए नाबार्ड करते हैं, नाबार्ड हो गया फिर और कोई एग्ज़ाम सोचेगा, या यूपीएससी आपने सोच लिया। इस टाइप के exams के में इंग्लिश तो होनी ही होनी है, तो इंग्लिश से डरना क्यों है? जब आप अभी नहीं आए तो आपके आगे और आगे और आगे किसी भी एग्ज़ाम में जाएंगे आप, इंग्लिश प्री में और इंटरव्यू में होगा ही होगा, तो उससे घबराइए नहीं, ठीक है। उसकी थोड़ी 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 करके प्रैक्टिस स्टार्ट कीजिए, धीरे धीरे धीरे। अब इतनी जल्दी तो बहुत ज़्यादा नहीं हो पाएगा, लेकिन आप स्टार्ट करिए, कोशिश करते रहिए इंग्लिश में, उसको डेली एक घंटा दीजिए, ठीक है, अपनी फ्लुएंसी को बढ़ाने का, अपने ग्रामर को बढ़ाने का, ठीक है, उसको समझने की कोशिश कीजिए। रट्टा मारेगा तो बचपन से ही नाउन प्रोनाउन तो पढ़ते आ रहे हैं, फिर भी क्यों नहीं याद है, ठीक। और क्योंकि इंग्लिश देखो आप, वही मैंने बोला कि कितना तक आप बचिएगा, इंग्लिश is like कब तक छुपोगे वाला नहीं होता है, कब तक छुपोगे पत्तों की आड़ में, कभी तो मिलोगे भिंडी बाजार में, समथिंग लाइक that, कि आपको हर एग्जाम में इंग्लिश तो मिलेगा ही मिलेगा, इसीलिए इंग्लिश तो करनी पड़ेगी। फिर एक क्वेश्चन था कि बुक मीडियम, कि ये जो मैंने आपको इतनी सारी बुक्स बताई हैं, आ, क्या कहते हैं, तो ये इंग्लिश में, हिंदी में, ये वो, तो देखिए मोस्ट ऑफ द बुक्स जो हैं इसमें वो दोनों लैंग्वेज में आती है, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, तो medium should not be the barrier, ठीक। आपका कोई भी मीडियम है, बुक्स भी दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, मोस्ट ऑफ द ऑथर की। हो सकता है एक आध की ना हो, तो आपको सारी तो पढ़नी भी नहीं है ना। हम्म फिर इसी से एक जो क्वेश्चन था कि क्या कहते हैं कि मैंने इतनी सारी बुक सजेस्ट की है तो does we have to do all, तो क्या हमें सारी बुक करनी पड़ेगी? नहीं, एक चीज़ तो नहीं, और दूसरा चीज़ कि आपका लेवल कहाँ पे है, ठीक, आप एकदम ज़ीरो पे हैं या आप एकदम हाई लेवल पे आ गए कि और अब तो मेरे को कोई भी बुक दे दो मैं उसको फोड़ डालूंगा, ठीक है, या आप एवरेज लेवल पे है कि नई प्रिपरेशन है थोड़ी बहुत लेकिन बेसिक्स क्लियर करने हैं, तो बेसिक क्लियर है लेकिन आगे फर्दर मेरे को सक्सीड करना है, तो उसके लेवल के हिसाब से मैंने आपको बुक्स बताई हैं। जैसे आपको अगर अब जैसे कि जो ग्रेजुएशन पास आउट हैं या लास्ट ईयर में है और उन्होंने फर्स्ट ईयर्स की या एमएससी में जो है लेकिन उन्होंने फर्स्ट सेकेंड थर्ड ईयर की उतनी ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई नहीं की है, तो उनको ज़रूरत है फंडामेंटल्स ऑफ एग्रीकल्चर ये वाली जो बुक है इसकी, क्योंकि इसमें क्या है सारा सिलेबस एक साथ दे दिया है, ठीक है। अब हम अपने सेमेस्टर में तो बहुत कुछ पढ़ते हैं, एकदम डीप में जाके पढ़ते हैं, लेकिन उतना डीप पेपर में तो नहीं आता है ना, तो कितना कंसाइज करके क्या पढ़ना है लेकिन अच्छे लैंग्वेज में कि आपको समझ आ जाए, वो इस बुक में दिया हुआ है। अब जैसे कोई और स्ट्रीम का है, बीटेक, डेयरी, इन सब स्ट्रीम्स का है, तो उसको नहीं पता, तो वो पता करने के लिए वो ये बुक पढ़ सकते हैं। अब पूरा तो जाके पढ़ेगा नहीं ना सेमेस्टर वाइज, तो इसीलिए मैंने आपको ये बुक प्रेफर की थी। Same goes to competitive book agriculture जो है, इसमें भी सेम ऐसा ही है, इसमें मतलब एकदम शॉर्ट शॉर्ट पॉइंट्स दे रखे हैं कि ये पॉइंट्स तो आपको पढ़ने ही पढ़ने थे, पढ़ने ही पढ़ने थे, नहीं भूलने हैं इस टॉपिक के, मतलब एग्रोनॉमी के ये ये टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, सॉइल में अगर ड्रेनेज है तो ये ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। वैसे तो ड्रेनेज के बहुत सारे मेथड्स दे रखे हैं, लेकिन उसमें से कौन सा इंपॉर्टेंट है, उसका कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, वो इस बुक में दे रखा है, इसीलिए। ठीक, क्वेश्चंस करने की ज़रूरत है तो इस बुक से आप क्वेश्चन कर सकते हैं, ये आप प्रीवियस ईयर का प्रिपरेशन करने के लिए है सेम। तो सारी नहीं लेने की ज़रूरत है, आपको जो अवेलेबल हो आप वो ले लीजिए। और जो बच्चा भी B S C M S C में है उसकी तो लाइब्रेरी में मोस्ट ऑफ द लाइब्रेरीज में अवेलेबल होगी, जो कॉलेज लाइब्रेरी होगी, तो उसके तो मज़े ही मज़े हैं। जो देख लीजिए, आपको जो बुक लेनी है पढ़ लीजिए। ठीक, तो ये हो गया बुक्स के साथ इशू। उसके बाद था कि आ, मैं डिफरेंट स्ट्रीम से हूँ तो एग्रोनॉमी में कैसे नॉलेज होगा। हाँ, तो बहुत सारे बच्चों ने मैसेज किया कि वो डेयरी टेक्नोलॉजी से हैं, कोई फूड टेक से है, कोई इससे है, तो एग्रीकल्चर का कुछ नहीं पता। तो मैंने आपको वही बोला, बुक के साथ आपको एक चीज़ देखनी पड़ेगी, वो है लेक्चर्स। आप साथ साथ लेक्चर्स देखिए और फिर बुक उसको फॉलो कीजिए। ठीक, मतलब जो भी इसमें से मैंने आपको बुक बताई, जैसे अगर एकदम ही नहीं पता है तो स्टार्टिंग में ये वाली बुक पढ़िए आप, और इस बुक को पढ़ते पढ़ते साथ में आप कुछ लेक्चर जैसे पर्टिकुलर, जैसे प्लांट पैथोलॉजी है, ये थोड़ा डिफिकल्ट है, जैसे एग्रोनॉमी आप बुक से पढ़ के कर सकते हैं, लेकिन प्लांट पैथोलॉजी हो गया, एंटोमोलॉजी हो गया या क्रॉप डिजीज मैनेजमेंट, इसके आप वीडियो देख लेंगे तो आपको याद होने में थोड़ा ज़्यादा आसानी होगा। ठीक है, तो ये ये टॉपिक्स जो होते हैं, तो कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट हैं, उनके जो आप सिलेबस जो है वो आप लेक्चर्स देख लीजिए, यूट्यूब पे अवेलेबल है फ्री लेक्चर्स बहुत सारे वीडियोस के, या आप किसी का कोर्स ले सकते हैं if you can afford then you can go for it. बाकी बहुत सारे चैनल्स हैं, एग्री मून, एग्री लर्नर, ये सब हैं, ठीक ना, तो आप इनका भी हेल्प ले सकते हैं। तो ये हो गया आपके बुक्स के बारे में कि आप कोई भी स्ट्रीम के हैं तो इन बुक्स से आपका हो जाएगा, डोंट वरी। फिर इस pre common for all post, हाँ मोस्टली जो प्री होते हैं वो सबके कॉमन ही होते हैं, मतलब क्या इंग्लिश तो होगा ही होगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, रीजनिंग होगा। अब जैसे AFO में यहीं तक रुक गया, नाबार्ड में क्या एक स्टेप आगे चला गया, कंप्यूटर भी है कि जीके भी है, किसी किसी में सिर्फ जीके तक होता है, नाबार्ड एक स्टेप आगे बड़ा कंप्यूटर भी है, तो इस टाइप से दो चार आएंगे, लेकिन ये तीन तो एकदम कंपलसरी है। जैसे ना फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, ये तीन तो रहेगी रहेगी, बाकी फिजिकल आ जाए, मैथ्स आ जाए, कुछ भी आ जाए, तो वो वाला सीन है। ठीक, ये तीन तो रहेंगी ही रहेंगी प्री के हर किसी के भी। तो इसकी आप जितनी अच्छी प्रिपरेशन करेंगे, जैसे अब नेक्स्ट टू नेक्स्ट ईयर के वाले बच्चे वो अभी से इसकी अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो और कोई एग्जाम भी देते हैं, मान लो बाई चांस AFO नहीं हुआ तो बाकी exams भी तो हैं, तो उसके प्री में भी ये आएगा ही आएगा। तो इसीलिए प्रिपरेशन जो है ये जनरलाइज प्रिपरेशन है एक तरीके से प्री की जो होगी, ये तीन सब्जेक्ट अगर आप करते हैं तो आपको नुकसान नहीं है कहीं पर भी। ठीक, फिर एक पूछा था I am getting fifty five to sixty five marks in mock, is it enough? तो मैंने वही वाली बात बोली थी, जिस तरह कट ऑफ इनफ नहीं है वैसे आप कभी भी सेटल मत होइए कि इतने मार्क्स आए हैं ये इनफ है, लास्ट टाइम इसमें तो अच्छी पोस्ट आ गई थी, तो एक थोड़ा सेटिस्फैक्शन आएगा, लेकिन हमेशा सोचिए कि इससे एक अबव जाना है, इससे एक अबव जाना है। ठीक, कभी भी मतलब सेटल नहीं होइए वरना बाद में आपको रिग्रेट होगा। ठीक, और कुछ नहीं, रिग्रेट होगा। मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि मैं भी इस फेज से जा चुकी हूँ, इसलिए मैं आपको ये सजेस्ट कर रही हूँ कि कभी भी ये मत देखिए कि इतने मार्क्स इज ओके डन, अब और मार्क्स नहीं चाहिए मुझे, क्योंकि फिर आपको ना धीरे धीरे ओवर कॉन्फिडेंस आने लगेगा कि हाँ हाँ लेजीनेस आ जाएगा, तो वो मत सोचिए कि अरे नहीं यार और मार्क्स लाने और मार्क्स लाने। ठीक, खुद से कॉम्पिटिशन रखिए, पड़ोसी से नहीं, खुद से। हम्म, फिर इंग्लिश में नेगेटिव मार्किंग, हाँ इंग्लिश में नेगेटिव मार्किंग है, तो कुछ को डाउट था कि उसके तो मतलब फिर जैसे बाकी के तो एक एक मार्क्स है, फिफ्टी के fifty, fifty question fifty marks, fifty question fifty marks, लेकिन इंग्लिश में क्या है fifty question twenty five marks. तो इतना उसका स्ट्रेस मत लीजिए, आप क्या कीजिए फिफ्टी ही सोचिए उसको, फिफ्टी क्वेश्चन फिफ्टी मार्क्स ही सोचिए, ठीक। जैसे मान लो आपके ट्वेंटी क्वेश्चन किए, उसमें से सिक्सटीन आपके सही है, चार गलत है, तो सिक्सटीन इंटू वन सिक्सटीन और चार गलत है तो नेगेटिव मार्किंग कितनी है वन फोर्थ की, ठीक। तो फोर इंटू में वन फोर्थ करिएगा तो आपका पॉइंट टू फाइव वन आ गया, ठीक। सिक्सटीन में से वन माइनस कर दीजिए नेगेटिव मार्किंग का तो फिफ्टीन बचा। अब ये तो आपने पचास मार्क्स सोच के लिया ना, लेकिन आपके तो पच्चीस है तो उसका आधा कर दो, मतलब जैसे बाकी दोनों में कर रहे हो वैसे ही करो, लेकिन लास्ट में उसको बाय टू कर दो, ठीक। तो ये इंग्लिश का आपका मार्क्स हो जाएगा। कुछ नहीं करना, जितना भी आपका मार्क्स फिफ्टी के हिसाब से आएगा ना उसको डिवाइडेड बाय टू कर दीजिएगा, नेगेटिव मार्किंग हटा के, ठीक। अम, बस इतना ही इस वीडियो में हम कवर करेंगे, क्योंकि इतना ही मतलब जो कॉमन डाउट्स थे वो थे। अगर इसके अलावा भी अभी आपके और डाउट्स आएंगे तो आप फिर कमेंट बॉक्स कीजिएगा, मैं आपको बिल्कुल रिप्लाई करूंगी। एक चीज़ आपने मुझसे पूछा था कि बहुत लोगों ने पूछा था कि मैम मैं अब बीटेक हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, तो मेरा एलिजिबल हूँ कि नहीं हूँ, मैं एमएससी हूँ, एलिजिबल हूँ कि नहीं हूँ। तो देखिए फोर ईयर का आपका कोई भी बैचलर डिग्री है एग्रीकल्चर या उससे रिलेटेड फील्ड में तो आप एलिजिबल हैं। जैसे कौन कौन है देख लीजिए आप, फोर ईयर की डिग्री होनी चाहिए, थ्री ईयर डिप्लोमा नहीं चलेगा, टू ईयर डिप्लोमा नहीं चलेगा। Horticulture, animal husbandry and veterinary में, डेयरी साइंस में, fishery, pisciculture, agriculture marketing, cooperation and banking, agro forestry, agriculture biotechnology, food science या फूड टेक्नोलॉजी। फूड टेक्नोलॉजी यानी बीटेक अल्टीमेटली है ना, ये बीएससी भी होता है, वो फूड साइंस हो गया, और बीटेक है तो फूड टेक्नोलॉजी हो जाएगा। Agriculture business management, dairy technology, agriculture engineering, sericulture, इन सब में आपके फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट से ज़्यादा है या है फिफ्टी भी, तो फिर आप लोग एलिजिबल हैं, ठीक। तो ये था आपका एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक। तो मैंने मोस्ट ऑफ द डाउट्स जो कॉमन थे वो इसमें कवर करने की कोशिश की है। इसके अलावा आपके अगर और कोई डाउट्स होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा, मैं उसको रिप्लाई ज़रूर करूँगी। Thanks for watching.